जय Shanidev, मैं रामकुमार पुण्डीर। आप मेरे पीछे जैसा आप देख रहे हैं, शनि महाराज जो कि सिंहासन पर विराजमान हैं और इनके बाईं तरफ पंचमुखी हनुमान जी महाराज विराजमान है। ये यहाँ सिद्धपीठ शनिधाम मंदिर है, जो कि सहारनपुर जनपद के नानौता नगर में दिल्ली रोड पर स्थित है। यहाँ की मान्यता यह है कि जब शनि महाराज की यहाँ मूर्ति प्राण प्रतिष्ठा हो रही थी, तो जब शनि महाराज को यहाँ से यहाँ रखा जा रहा था, तो जिन लोगों ने यहाँ उनको रखा, कम से कम 20 से 25 लोग रहे होंगे। तो जब उस इन शनि महाराज की मूर्ति यहाँ स्थापित कर रहे थे, उससे पहले यहाँ एक छोटा सा हवन किया गया। हवन करने के बाद जैसे ही मूर्ति को यहाँ स्थापित किया गया, यहाँ रखने के बाद मूर्ति को, क्योंकि हल्की तिरछी थी, आप देख रहे होंगे हल्की सी ये मूर्ति तिरछी है, बहुत मामूली, और जब इसको सीधा करने के लिए दोबारा से इसको शिफ्ट किया जाने लगा तो ये मूर्ति अपनी जगह से बाल भर तक नहीं हिली। उन्हीं 25 लोगों ने, 20-25 लोगों ने जिन्होंने वहाँ से यहाँ इनको शिफ्ट किया, प्रतिमा को स्थापित किया, लेकिन उसके बाद जब उसको सही करना चाहा तो ये सही नहीं हुई और काफ़ी समय तक ये चलता रहा। यहाँ संत वगैरह जो थे वो लोग आए यहाँ और काफ़ी लोग यहाँ आते हैं। जब उनसे इस बारे में बात की गई तो उनका भी कहना यही है कि शनि महाराज का यह स्वयं स्वयंभू स्थान था और शनि महाराज ने यहाँ स्वयं स्थान लिया है, जिस वजह से ये एक चमत्कार ही मान लीजिए जो कहा जाएगा शनि महाराज का। और यहाँ ये इस तरह की इसलिए सिद्धपीठ है यहाँ, तभी से यहाँ इसका नाम सिद्धपीठ शनि शनिधाम श्री शनिधाम हुआ। और ये नीचे मेरे पीछे जोत देख रहे हैं आप, ये जोत भी तभी से प्रज्वलित है जब से यहाँ शनि महाराज की स्थापना हुई है। और इस जोत के बारे में भी ये कहा जाता है कि जो भी किसी व्यक्ति के शरीर में कोई दुख हो, कोई भी शरीर में किसी भी तरह की व्याधि हो, इस जोत की तेल का अगर वो अपने शरीर पर लगाएगा तो उसके तमाम रोगों से छुटकारा उसको मिलेगा। और शनि महाराज के गुरु क्योंकि हनुमान जी महाराज हैं, तो पंचमुखी हनुमान जी अपने स्वरूप में यहाँ विराजमान है। और हर शनिवार को यहाँ शनि महाराज का स्नान किया जाता है, पूजा की जाती है, साथ ही सुंदरकांड का पाठ किया जाता है हर शनिवार को। और जो भी यहाँ श्रद्धालु यहाँ आते हैं उनका कहना है कि उनकी हर मनोकामना यहाँ पूर्ण होती है और शनि महाराज की कृपा यहाँ बनी रहती है। तो तभी इसीलिए यहाँ पर आप देख रहे होंगे कि यहाँ सैकड़ों लोगों की भीड़, हजारों लोगों की भीड़ यहाँ इकट्ठा होती है। और हर वर्ष जो है तेईस अप्रैल को यहाँ पर एक वार्षिक जो भंडारा किया जाता है, जिस जो कि शनि महाराज और हनुमान जी महाराज के जन्मोत्सव के रूप में मनाया जाता है। तो दूर दूर से यहाँ श्रद्धालु आते हैं, यही एक कारण है यहाँ इस जगह का।
तो जैसे कि लोग दूर दूर से यहाँ से लगभग कहाँ कहाँ तक के लोग यहाँ पर आते
यहाँ जो है आपके उत्तराखंड से लोग आते हैं, पंजाब से आते हैं, हरियाणा से आते हैं, दिल्ली से आते हैं और आपके पड़ोसी राजस्थान से भी लोग यहाँ आते हैं, जिनको जो पता लगता है, क्योंकि सोशल मीडिया पे भी हमारा जो है शनि महाराज का जो फेसबुक पेज है वो भी शनिधाम ननौता के नाम से है, यूट्यूब पर भी शनिधाम ननौता के नाम से है। तो लोग देखते रहते हैं और भगवान की आस्था में वो लगे रहते हैं। तो यहाँ हर शनिवार को सुंदरकांड और पूजा पाठ होती है, शनि महाराज का स्नान होता है, हनुमान जी महाराज की पूजा होती है, सुंदरकांड होता है। तो इसलिए दूर दूर से काफी लोग यहाँ आते हैं।
ये जो तेल आप बता रहे हैं, जोत का तेल है, इसके क्या फायदे श्रद्धालुओं को?
जी। तेल की जोत की अगर मैं बात करूँ, जैसे मैंने आपको बताया कि ये अखंड जोत है, जब से शनि महाराज की यहाँ स्थापना हुई है तभी से यहाँ ये जोत जल रही है। और किसी के भी व्यक्ति के शरीर में, महिला के, बच्चे के शरीर में कहीं कोई दिक्कत हो, सर में दर्द हो, कहीं भी कोई दिक्कत हो, तो लोग इस तेल को ले जाते हैं घर में और वहां पर इस्तेमाल करते हैं। कभी भी उनको कोई दर्द व्याधि किसी भी तरह की कोई समस्या हो, इसको लगाते हैं तो वो उस टेंशन से मुक्त हो जाता है और भगवान उसकी कृपा, भगवान की कृपा उस पर बनती है और उसके सब काम सध जाते हैं। जी।